नमस्कार, मैं हूँ राजेश और आप देख रहे हैं nyaytv. उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और समाजवादी पार्टी के संरक्षक मुलायम सिंह यादव का आज निधन हो गया है। उन्होंने बिरासी साल की उम्र में गुरुग्राम के मेदांता अस्पताल में आज सुबह सवा आठ बजे के करीब आखिरी सांस ली। मुलायम सिंह यादव को 22 अगस्त को सांस लेने में तकलीफ और लो ब्लड प्रेशर की शिकायत के बाद मेदांता अस्पताल में भर्ती कराया गया था। हालाँकि उनकी तबीयत में सुधार नहीं हो रहा था और 1 अक्टूबर की रात को आईसीयू में शिफ्ट किया गया और जहाँ एक डॉक्टरों का पैनल उनका इलाज कर रहा था। वहीं समाजवादी पार्टी ने ट्वीट कर बताया, आदरणीय नेताजी का आज सुबह गुरुग्राम के मेदांता अस्पताल में निधन हो गया और उनके पार्थिव शरीर को सैफई ले जाया जा रहा है और कल दोपहर 3 बजे सैफई में अंतिम संस्कार किया जाएगा। वहीं मुलायम सिंह यादव के निधन पर उत्तर प्रदेश सरकार ने 3 दिन का राजकीय शोक घोषित किया है और मुलायम सिंह यादव का अंतिम संस्कार राजकीय सम्मान से सैफई में किया जाएगा। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट कर मुलायम सिंह यादव के निधन पर दुख जताया है। उन्होंने ट्वीट कर कहा है, मुलायम सिंह यादव जी एक विलक्षण व्यक्ति के धनी थे। उन्हें एक विनम्र और जमीन से जुड़े नेता के रूप में व्यापक रूप से सराहा गया और जो लोगों की समस्याओं के प्रति संवेदनशील थे। उन्होंने लगन से लोगों की सेवा की और लोकनायक जेपी और डॉक्टर लोहिया के आदर्शों को लोकप्रिय बनाने के लिए अपना जीवन समर्पित कर दिया। वहीं उन्होंने दूसरे ट्वीट में लिखा है, मुलायम सिंह यादव जी ने यूपी और राष्ट्रीय राजनीति में अपनी अलग पहचान बनाई और वह आपातकाल के दौरान लोकतंत्र के लिए एक प्रमुख सैनिक थे और रक्षा मंत्री के रूप में उन्होंने एक मजबूत भारत के लिए काम किया और राष्ट्रीय हित को आगे बढ़ाने पर जोर देते थे। आपको बता दें कि मुलायम सिंह यादव उत्तर प्रदेश के 3 बार के मुख्यमंत्री रह चुके हैं और मुलायम सिंह यादव अपने पीछे एक बड़ी राजनीति विरासत के साथ ही करोड़ों की संपत्ति भी छोड़कर गए हैं। बता दें कि साल 2019 में लोकसभा चुनाव के दौरान मुलायम सिंह यादव की ओर से दाखिल हलफनामा में अपनी संपत्ति की जानकारी दी थी और उनकी संपत्ति करीब 16.5 करोड़ रुपए थी।
और इस हलफनामे के मुताबिक मुलायम सिंह यादव की संपत्ति 16 करोड़ बावन लाख चौवालीस हजार तीन सौ रुपये थी। वहीं सपा संरक्षण के निधन पर बसपा प्रमुख और राजनीति में उनकी धुर विरोधी रही मायावती ने भी दुख जताया है और उन्होंने ट्वीट कर लिखा है, समाजवादी पार्टी के वयोवृद्ध नेता और उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव जी के निधन की खबर अति दुखद है। उनके परिवार और सभी शुभचिंतकों के प्रति मेरी गहरी संवेदना है। कुदरत उन सबको इस दुख को सहन करने की शक्ति दे। बता दें कि तीन बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रह चुके मुलायम सिंह यादव का नाम सियासी दिग्गजों में लिया जाता है और पहलवानी के अखाड़े से लेकर शिक्षक और फिर राजनीति के मैदान में अपने प्रतिद्वंदियों को पटखनी देने वाले मुलायम सिंह यादव के जीवन में एक समय ऐसा भी आया था जब वह देश के प्रधानमंत्री बनते बनते रह गए थे। ये साल था 1996 का और देश में तब सरकार एच डी देवगौड़ा की थी और इस सरकार में मुलायम सिंह को रक्षा मंत्री का पदभार भी मिला था। वहीं सियासी जानकार बताते हैं कि साल 1996 में प्रधानमंत्री पद के लिए मुलायम सिंह यादव के नाम पर सभी सहयोगी दलों में सहमति बन चुकी थी और मुलायम सिंह के शपथ ग्रहण का समय और तारीख सब कुछ तय हो चुका था, लेकिन फिर भी नेताजी प्रधानमंत्री नहीं बन पाए और प्रधानमंत्री बनने से चूक जाने का ये किस्सा मुलायम सिंह ने खुद एक अखबारी मीडिया के साथ साझा किया था। मुलायम सिंह यादव ने कहा था कि मेरे साथ एक ऐसी घटना हो चुकी है जब प्रधानमंत्री के लिए मेरा नाम तय हो चुका था, सुबह 8 बजे शपथ ग्रहण होना था, लेकिन बाद में कुछ ऐसा हुआ जिससे सब कुछ बिगड़ गया। वहीं ऐसा कहा जाता है कि एच डी देवगौड़ा से पहले मुलायम के नाम पर सभी दलों ने हामी भर ली थी। आपको बता दें कि मुलायम सिंह यादव फैमिली के ऐसे विराट वटवृक्ष थे जिनकी छत्रछाया में इस कुनबे का सियासी सफर तेज रफ्तार से आगे बढ़ा और इस परिवार में जिसने भी राजनीति में अपनी दिलचस्पी दिखाई उसे पॉलिटिक्स में ब्रेक देने में उन्होंने जरा भी देर नहीं लगाई और मुलायम परिवार के 25 से ज्यादा लोग आज राजनीति में सक्रिय हैं।